नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे इस खास प्रोग्राम में। मैं हूं आपके साथ SuneelChauhan. सेना की जमीन खरीद बिक्री के मामले में रांची के पूर्व उपायुक्त छवि रंजन को जेल भेजे जाने के बाद मनी लॉन्ड्रिंग के आरोपियों का रात को छवि रंजन से मुलाकात किए जाने की खबर से मचे हड़कंप के बाद जांच एजेंसियां सक्रिय हो गई थी। मगर सवाल यही था कि आखिरकार वो कौन थे जिनकी शह पर मुलाकातें हो रही थी। जेल का सी सी टी वी फुटेज नहीं देने, जेल में पार्टी करना, मनी लॉन्ड्रिंग के आरोपी प्रेम प्रकाश की छवि रंजन से मुलाकात के मुद्दे पर जांच का आंच अब रांची जेल अधीक्षक और जेलर तक पहुंच गई हैं, जो ई डी की रडार पर आ गए हैं। पूछताछ के लिए जेल अधीक्षक और जेलर को इस केस में तलब किया गया था। अब इस मुद्दे पर सियासत भी होने लगी है। इसी पर करेंगे चर्चा, लेकिन ये रिपोर्ट। सेना की जमीन खरीद बिक्री के मामले में रांची के पूर्व उपायुक्त छवि रंजन को जेल भेजे जाने के बाद मनी लॉन्ड्रिंग के आरोपियों का रात को छवि रंजन से मुलाकात किए जाने की खबर से मचे हड़कंप के बाद जांच एजेंसियां सक्रिय हो गई थीं। मगर सवाल यही था कि आखिरकार वो कौन थे जिनकी शह पर ये मुलाकातें हो रही थी। जेल का सी सी टी वी फुटेज नहीं देने, जेल में पार्टी करना, मनी लॉन्ड्रिंग के आरोपी प्रेम प्रकाश की छवि रंजन से मुलाकात के मुद्दे पर जांच का आंच पर रांची जेल अधीक्षक और जेलर तक पहुंच गई है, जो ई डी की रडार पर है। पूछताछ के लिए जेल अधीक्षक और जेलर को इस केस में तलब किया गया था। अब इस मुद्दे पर सियासत भी हो रही है। पहले से ही विपक्ष में बैठी बी जे पी सेना की जमीन खरीद बिक्री के मामले में छवि रंजन के बहाने हेमंत सरकार पर तंज कसती आई है और हेमंत की सरकार ई डी के बहाने सरकार को बदनाम करने की साजिश का आरोप लगाती आई है। वैसे ही पी एम मोदी का बयान इन दिनों ई डी की कार्रवाई को लेकर उनका पुराना बयान भी वायरल हो रहा है।
मोदी की भी एक गारंटी है और मेरी गारंटी है, हर घोटालेबाज पर कार्रवाई की गारंटी, हर चोर लुटेरे पर कार्रवाई की गारंटी। जिसने गरीब को लूटा है, जिसने देश को लूटा है, उसका हिसाब तो हो करके रहेगा।
दरअसल आरोप है कि चार मई की देर रात रांची के पूर्व डी सी छवि रंजन ने अवैध खनन और मनी लॉन्ड्रिंग केस में बंद बिचौलिए प्रेम प्रकाश से अपने वी I P barrack में मुलाकात की थी। रात को दोनों की मुलाकात करीब चालीस मिनट तक चली। छवि रंजन ने ई डी को बताया था कि प्रेम प्रकाश खुद मिलने आया था। बाकायदा इसकी सूचना की पुष्टि के लिए ई डी ने पी एम एल ए कोर्ट में आवेदन देकर जेल में छापा मारने की अनुमति मांगी। इस दौरान ई डी ने कोर्ट को बताया कि सी सी टी वी फुटेज देने में जेल प्रशासन आनाकानी कर रहा है। आवेदन पर विचार करने के बाद कोर्ट में सी सी टी वी फुटेज हासिल करने के लिए ई डी को जेल के अंदर जाने की अनुमति दे दी है। इसके बाद ई डी ने जेल में छापेमारी की और छवि रंजन के कमरे का सी सी टी वी फुटेज जब्त कर लिया। फुटेज की जांच में प्रेम प्रकाश और छवि रंजन की मुलाकात का किस्सा जग जाहिर हो गया। अब इसके बाद ई डी ने जेल अधीक्षक हामिद अख्तर को फिर एक बार समन जारी कर पूछताछ के लिए हाजिर होने का निर्देश दिया था। तो क्या कुछ और राज इस मामले में उजागर हो सकते हैं? वैसे भी झारखंड बी जे पी सेना की जमीन खरीद बिक्री के मामले में जांच की आंच हेमंत सरकार तक पहुंचने का दावा रही है। Bureau report, India Voice, Ranchi. तो फिर एक बार फिर से एक्शन मोड में नजर आ रही है ई डी और देखा जा रहा है कि अब ई डी की रडार पर जेल अधीक्षक और जेलर हैं। आखिर किसने कराई छवि रंजन और प्रेम की मुलाकात, सवाल यह भी निकलकर सामने आ रहा है। और कई बार ये देखा जाता है कि जिस प्रकार से देखा जाए कि ई डी ने पी एम एल ए कोर्ट में जाकर ये कहा कि हमको वहां के सी सी टी वी फुटेज दिए जाएं, क्योंकि सी सी टी वी फुटेज तक ठीक से नहीं दिए जा रहे थे। तो कौन मिली भगत से ये जांच कराई गई, इस पूरे मामले की जांच होनी चाहिए। और आपको बता दें, सेना की जमीन खरीद बिक्री के मामले में रांची के पूर्व उपायुक्त छवि रंजन को जेल भेजे जाने के बाद मनी लॉन्ड्रिंग के आरोपी का रात को छवि रंजन से मुलाकात किए जाने की खबर से हड़कंप के बाद अब ई डी जांच एजेंसियां सक्रिय हो गई हैं। वैसे भी पी एम मोदी लगातार कह रहे हैं कि जिन्होंने घोटाले किए हैं, हेराफेरी की है, उन पर घपला किया है, उन पर सख्त कार्रवाई होगी, एक्शन लिया जाएगा। लगातार उनका स्टेटमेंट ये देखा जा रहा है। और आखिरकार अब सवाल इस बात का निकल कर आ रहा है कि जेल के अंदर चालीस मिनट के तक किसने मुलाकात कराई, वो भी वी I P. तो इस पर लगातार बी जे पी हेमंत सरकार पर तमाम सवाल खड़े कर रही है। और फिर उसके बाद ये कहा गया कि जेल का सी सी टी वी फुटेज नहीं देने, जेल में पार्टी करना, मनी लॉन्ड्रिंग के आरोपी प्रेम प्रकाश की छवि रंजन से मुलाकात के मुद्दे पर जांच का आंच अब रांची जेल अधीक्षक और जेलर तक पहुंच गई है, जो ई डी की रडार पर है। पूछताछ के लिए जेल अधीक्षक और जेलर को इस केस में तलब किया गया था। अब इस मुद्दे पर सियासत भी काफी गरमाई हुई है।
तो देखा जा रहा है लगातार झारखंड में सियासत गरमाई जा रही है। बीजेपी हेमंत सरकार को कटघरे में खड़ा कर रही है। बिल्कुल, और जिस प्रकार से देखा जा रहा है कि लगातार इस पर सियासत हो रही है। हमारे साथ चर्चा करने के लिए अनंत अमित बीजेपी नेता हमारे साथ जुड़ चुके हैं, हमारे साथ ज़ेबा खान कांग्रेस नेता हमारे साथ जुड़ चुकी हैं और डॉक्टर इंदुकांत वरिष्ठ पत्रकार थोड़ी देर में हमारे साथ जुड़ेंगे। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी मेहमानों का हमारे साथ जुड़ने के लिए। सबसे पहले ज़ेबा खान जी, मैं आपके पास आना चाहूंगा। अब तो ईडी के रडार पर जेल अधीक्षक और जेलर भी आ गए हैं। किसके कहने पर ही मुलाकातें हुई, चालीस मिनट तक मुलाकात चली और लगातार ये देखा जा रहा है कि बीजेपी आप पर तमाम सवाल खड़े कर रही है।
देखिए, ये तो जांच का विषय है कि किसके कहने पर मुलाकात किया गया, आ, मुलाकात हुई छवि रंजन और प्रेम प्रकाश जी का। ये जांच का विषय है, जांच होगी और सामने खुद आ जाएगा, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। और हम ये चाहते हैं कि बिना बायस्ड हुए जांच हो, ये नहीं कि हेमंत की जी की सरकार है इसलिए आरोप लगे अधिकारियों पे, इसलिए जांच हो, इसलिए ईडी बैठाई जाए। जो भी हो निष्पक्ष हो और बायस्ड नहीं हो, ठीक है। और अगर कोई भी आरोपी है, गुनहगार है सही में, तो कार्रवाई हो।
नहीं, लेकिन ज़ेबा जी, जिस प्रकार से देखा जा रहा है कि वीडियोस नहीं देना, सपोर्ट नहीं करना ईडी को, ईडी को उसके बाद पीएमएलए कोर्ट गई, वहां से परमिशन ली, ये तो बहुत ज्यादा कहा जाए ना कि जेल अधीक्षक और जेलर की कहीं ना कहीं इसमें लापरवाही साफ तौर पर नजर आ रही है।
जी, अगर जेल अधीक्षक और जेलर ने ऐसा किया है तो कहीं ना कहीं इसमें सिर्फ इतनी हिम्मत तो किसी जेल अधीक्षक और जेलर की नहीं होगी कि
अरे मैडम, फिर भी ये बात मानना पड़ेगा ना, चालीस मिनट तक वी I P मुलाकात होती है।
जाहिर सी बात है मामले की जांच होनी चाहिए कि आखिर इसके पीछे वजह क्या है।
नहीं, आप ईडी पर सवाल उठा रही ना, आप कह रही हैं कि निष्पक्ष जांच होनी चाहिए।
जेल अधीक्षक, मैंने मैंने ईडी पर सवाल नहीं उठाया, मैं ये बोल रही हूं कि किसी दबाव में जांच नहीं होना चाहिए।
दबाव का मतलब क्या हुआ मैडम, मुझे बताइए, दबाव क्या होता है?
क्या आप पत्रकार हैं, आप बेहतर समझ रहे हैं कि दबाव का मतलब क्या हुआ। और मैं ये नहीं बोल रही हूं कि जांच नहीं होना चाहिए या जो गुनहगार है उन्हें सजा नहीं मिलनी चाहिए, बिल्कुल निष्पक्ष जांच होनी चाहिए और अगर कोई गुनहगार है तो उस पर कार्रवाई होनी चाहिए। लेकिन सिर्फ जांच इसलिए हो और इसलिए कार्रवाई की जाए कि हेमंत जी की सरकार है तो ये गलत है।
ठीक है, मैं जवाब लेता हूं अनंत जी से। अनंत अमित जी हमारे साथ जुड़े हैं। अनंत अमित जी, आपने सुना ज़ेबा खान को, वो कह रही हैं कि सर जांच हो, जांच से उनको कोई ऐतराज नहीं है, लेकिन इस जांच इस प्रकार से ना हो कि हेमंत सरकार को लेकर। उन्होंने कहा कि दबाव में जांच नहीं होनी चाहिए।
के रूप में मना रहे हैं। आज हम IndiaVoice के माध्यम से हूल दिवस पे सभी झारखंड के स्वतंत्रता संग्राम में शहीदों को नमन करते हैं। उसके बाद मैं अपनी बात प्रारंभ करता हूं। जिस तरीके से बहन जेवा जी कह रही थी, वो दोनों बात स्वीकार कर रही थी। वो ये भी कह रही थी कि दबाव में किसका ना है, तो स्वाभाविक है कि दबाव किसका होगा, राज्य सरकार का होगा। देखिए सुनील जी, लगातार जब से पूजा सिंघल जी की गिरफ्तारी हुई है, उसके बाद से जैसे जैसे ई डी की जांच आगे बढ़ती गई, चाहे वो जमीन घोटाला हो, चाहे वो मनरेगा घोटाला हो, चाहे वो खनन का घोटाला हो, तमाम अब जो जेल में अमित प्रेम जो चल रहा है, ये हमारे राज्य के सवा तीन साढ़े तीन करोड़ जनता ये जान रही है कि किसके वजह से अमित प्रेम जेल के अंदर चल रहा है। अब ये देखिए कि तीन बार जेल अधीक्षक को ई डी नोटिस भेजती है, तीसरे ई डी की नोटिस पे जेल अधीक्षक हमीद अख्तर साहब जाते हैं पूछताछ, जो कि अभी पूछताछ जारी है। और मीडिया के माध्यम से हमें यह भी खबर चलते पता चलते रहा कि जेलर नसीम खान, जिसके पास पूरे सारे जेल की चाबियां उनके पास होती है, और जब ई डी फुटेज मांगती है तो फुटेज भी एक दिया गया है। सुनील जी, आपको जान के बड़ा आश्चर्य होगा कि वो फुटेज भी गलत है, वो फुटेज भी गलत है। उसके बाद कोर्ट जाती है ई डी और हमीद अख्तर को भी ई डी ने समन किया है। और जिस तरीके से हमीद अख्तर के पास चाबी, एक बैरक से दूसरे बैरक में चला जाता है व्यक्ति और बात करता है और पूरी सेटिंग करता है, और जिस तरीके से हम तो बार बार भारतीय जनता पार्टी कहती रही मीडिया के माध्यम से, चाहे IndiaVoice के तमाम चैनलों के माध्यम से, कि जेल से जो दलाल शासन चला रहे हैं इनके पीछे कौन है, तो ये जग जाहिर हो जाता है कि जेलर और अधीक्षक के किए गए कार्यों से लगता है कि निश्चित तौर पे इनके ऊपर किसी न किसी का हाथ है। अब वो हाथ किसका है, ये जांच का विषय है और जांच चल रहा है। ई डी को यह भी पता चल जाएगा कि इसमें कौन से राजा का हाथ है, कौन लोग सहयोग कर रहे हैं। अब तो देखिए, अभी पिछले चार पांच दिनों से सुनील जी पूरे राज्य में एक बात की चर्चा चल रही है।
हम्म
पूरे देश में ट्रांसफर पोस्टिंग का एक समय होता है जून का, झारखंड में तो हालांकि कभी हो, कभी भी हो जाता है, लेकिन झारखंड में भी होने वाला है। तो ये पता चल रहा है कि जेल के अंदर से एस पी और डी सी के ट्रांसफर का पैनल बन रहा है। तो ये किसके माध्यम से कौन लोग मिल रहे हैं भाई, आपस में मिल रहे हैं। तो मैं बार बार कह रहा हूं कि अमित प्रेम जो जेल के अंदर चल रहा है उसके पीछे कौन है, निश्चित तौर पे जांच होना चाहिए और जांच होगा तो हमें लगता है दूध का दूध पानी का पानी होगा।
सुना ज़ेबा खान आपने पूरा? ज़ेबा जी सुना आपने?
हाँ, मैं सुन रही हूँ।
ये अमित प्रेम क्यों चल रहा है जेल के अंदर? उसमें अंदर पार्टी मनाना, अंदर मिलना, ये क्या परमिशन है, क्या प्रोटोकॉल है जेल का ये?
देखिए, मैं यही बोल रही हूँ कि जांच का विषय है, जांच होना चाहिए और बिना बायस्ड हुए जांच हो और जो भी आरोपी हो सजा हो। लेकिन जांच सिर्फ इसलिए नहीं हो कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार झारखंड में नहीं है, झारखंड में जे एम एम और कांग्रेस की सरकार है, जांच सिर्फ इसलिए नहीं हो। और दूसरी बात, ये ई डी सिर्फ ऐसे स्टेट में क्यों जाती है जहां पर भारतीय जनता पार्टी की सरकार नहीं है? भ्रष्टाचार सिर्फ उसी स्टेट में दिखता है जहां सरकार नहीं है भारतीय जनता पार्टी की, और जहां कांग्रेस की सरकार है, जे एम एम की सरकार है या कोई रीजनल पार्टी की सरकार है, भ्रष्टाचार सिर्फ उसी स्टेट में होता है।
जी बोलिए जेबा जी आपने।
जी मैंने बोल लिया। मैं ये बोलती हूँ कि जांच ई डी जहां पर जिस स्टेट में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है वहां क्यों नहीं जाती है?
हम्म ठीक है, वो तो ठीक है, चलिए ठीक है। ई डी क्या काम कर रही है, ई डी को करना है। मेरा सवाल तो यही है कि ये बात तो माननी पड़ेगी ना कि फुटेज को नहीं देना। जब जाके पी एम एल ए court में आप जाते हो, इंटरप्ट करते हो, तब आपको फुटेज मिलते हैं।
एक मिनट, वेट वेट वेट।
जो फुटेज दिए जा रहे हैं वो गलत फुटेज दिए जा रहे हैं।
राहुल गांधी राहुल गांधी जी के घर पर ई डी जाती है, सारे विपक्षी दलों के घर पर ई डी जाती है, विपक्षी नेताओं के घर पर ई डी जाती है।
मैडम डिस्कशन यहां पर हो रहा है झारखंड को लेकर, ठीक है, मैं उस पर सवाल करूंगा, ये हम फिर फिर हम कभी डिबेट कर लेंगे इस पर कि ई डी कहां पर जाती है कहां नहीं जाती है।
झारखंड में भी ये पूरे देश नहीं, पूरे पूरे देश का सिनेरियो यही है। ई डी सिर्फ विपक्षी दलों के घर क्यों जाती है और विपक्ष वाले स्टेट में क्यों जाती है?
अनंत अमित जवाब दीजिए।
जहां भारतीय जनता पार्टी की सरकार है वहां क्यों नहीं जाती?
देखिए देखिए सुनील जी, ऐसा है कि बहन जेबा जी को कुछ पता नहीं है। अभी आपने कल ही माननीय प्रधानमंत्री जी का एक भाषण पूरे देश में के लोगों ने सुना है। उन्होंने कहा है कि भ्रष्टाचार पे जीरो टॉलरेंस, हम बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेंगे, चाहे वो हमारा ही पार्टी का क्यों नहीं नेता हो, चाहे वो हमारे ही सरकार का क्यों नहीं अधिकारी हो। आपने सुनील जी अभी देखा होगा, विगत दो दिन पहले पहली बार ऐसी ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार में ही संभव है कि ई डी के पूर्व अधिकारी की गिरफ्तारी होती है, ई डी के पूर्व अधिकारी की गिरफ्तारी होती है और हमारे ही सरकार में एक पी एस यू के एक्स सी एम डी की गिरफ्तारी होती है, आर के गुप्ता की, वेबकोस के सी एम डी होते हैं।
हाँ, आपके सरकार से पहले, आपके सरकार आने के बाद भारत का नया नया जन्म है।
ये किसकी? ये हमारी सरकार के। और देवाजी, आपके सरकार के समय क्या होता था? आपके सरकार के समय सुप्रीम कोर्ट भी सी बी आई को तोता बोलती थी, लेकिन हमारे में तो इतनी नसीहत है कि हम जो भी लोग पकड़े, जो भी भ्रष्टाचारी होता है, चाहे किसी दल का हो, हम उसके खिलाफ कार्रवाई करते हैं। आज झारखंड में जो कार्रवाई चल रही है जेबा जी, आप ये बताइए कि आप उस कार्रवाई से सहमत है कि नहीं?
विपक्षी पार्टी, विपक्ष के लीडर,
भ्रष्टाचारियों पर लगाम होनी चाहिए कि नहीं?
मैं मैं हमें भ्रष्टाचारियों से कोई लगाव नहीं है। भ्रष्टाचारियों पर नकेल कसना चाहिए, भ्रष्टाचार पर नकेल कसना चाहिए। लेकिन मेरा कहने का मतलब सिर्फ ये है कि इस बात से बायस्ड हो के नहीं कि झारखंड में विपक्ष भारतीय जनता पार्टी की सरकार नहीं है तब ईडी एक्टिव है। और जब सरकार जिस स्टेट में रहती है वहां पर ईडी का आता पता नहीं होता है।
जेवा जी ये बताइए, हम क्यों झारखंड की बात कर रहे हैं, हम झारखंड से आते हैं, झारखंड की बात कीजिए। झारखंड में जो कार्रवाई ईडी की चल रही है वो जायज है या नाजायज है, आप ये केवल बता दीजिए।
झारखंड झारखंड देश से झारखंड देश से अलग नहीं है।
ये जो ईडी कार्रवाई कर रही है जायज है या नाजायज है? ईडी जो कार्रवाई कर रही है जायज है नाजायज है?
झारखंड मुझे मुझे जो बोलना था मैंने बोल दिया।
ईडी कार्रवाई कर रही है जायज है नाजायज है, केवल ये बताइए।
अगर कुछ गलत हो रहा है तो गलत रुकना चाहिए, बिल्कुल गलत को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, जीरो टॉलरेंस है गलत के लिए, लेकिन किसी बदले की भावना से नहीं होनी चाहिए। मैं बस ये बोलना चाहती हूँ। लेकिन एक बात बताइए ना, जिस स्टेट में सरकार होती है भारतीय जनता पार्टी की, वहां ईडी कब जाएगी?
जेवा जी
वहां पर भ्रष्टाचार होता है या नहीं होता है?
सभी जगह जाती है, आप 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 इसका सर्टिफिकेट नहीं। जेवा जी ये बताइए कि जो जेल के अंदर, होटवार जेल के अंदर अमित प्रेम जो चल रहा है उससे भी तो कुछ आप ज्ञान दीजिए। अमित प्रेम जो चल रहा है, राज्य की जनता जानना चाह रही है अमित प्रेम कौन सा प्रेम चल रहा है, किसके सहारे चल रहा है, इससे भी तो कुछ बताइए आप।
मैं ध्यान दे रही हूँ, जांच जांच का विषय है, जांच होना चाहिए, किसके भरोसे चल रहा है। जेल अधीक्षक और जेलर नसीब करते किस
ये किसके संरक्षण में चल रहा है? ये जेल अधीक्षक तीन बार तीन बार सम्मन के बाद तीसरी बार आते हैं, किसके संरक्षण में? हमीद अख्तर जेलर किसके संरक्षण में काम कर रहा है?
आए ना
ये गलत फुटेज दे रहे हैं।
आए ना आए ना, नहीं आने के पीछे ये भी रीजन हो सकता है।
आप एक बार अमित प्रेम पे भी तो कुछ बोलिए। राज्य की जनता ही आपके आपके राज्य की जनता आपके मुख से सुनना चाहती है अमित प्रेम के विषय में, इस पर
रीजन
आनंद जी, आनंद जी मैं बता दूं, जेवा जी का ये कहना है कि जो ईडी जांच करेगी, ईडी के डार पर जेल अधीक्षक और जेलर आगे, उनका ये कहना है, वो कहना नहीं चाहते, जहां तक उनको समझ रहा हूं कि ईडी निष्पक्ष जांच करे।
कुछ ज्ञान बांटिए। जी हाँ, बिल्कुल करेगी ईडी, ईडी निष्पक्ष
हम
लेकिन
जांच करेगी, वो हमें नहीं
गुनाहगारों के
अमित जी आपको ये मानना
लगता।
साथ नहीं है।
पड़ेगा, अमित जी आपको ये मानना पड़ेगा कि जहां जहां बीजेपी की स्टेट्स में सरकार है ना, वहां पर ईडी इतनी एक्टिव नजर नहीं आती जिस प्रकार से देखा जा रहा है, जेवा जी कह रही हैं, ये आपको मानना पड़ेगा। कई बार ऐसा देखा गया विधायकों के पास कितना रुपए पकड़ा जाता है, वहां ईडी पीछे नहीं लगती, ये भी मानना पड़ेगा आपको सर।
अच्छा सुनील जी, सुनील जी मैं आपके मार्फत से ही मैं जेवा जी से पूछना चाहता हूं कि पूरे देश में भारतीय जनता पार्टी की कितने राज्यों में सरकार है, ये बता देंगे?
इलेक्शन में थी, मैं बता रही हूँ आप, पाटलकोट डिस्ट्रिक्ट में मैं ऑब्जर्वर बन के गई थी, वहां पर भारतीय जनता पार्टी से जो इलेक्शन लड़ रहे थे, जबरदस्ती दरवाजे पर ले जाके कीमती कीमती सामान और पैसे रख रहे थे।
बता दीजिए कितने राज्यों में हमारी सरकार है।
तो ये पैसे कहाँ से आए इतना वितरण करने के लिए?
लेकिन लेकिन ठीक है जेवा जी, ठीक है, ये
लेकिन वहां पर ईडी नहीं लगी, वहां पर ईडी नहीं लगी। अब जब कांग्रेस की सरकार बन गई है ना, तो अब देखिएगा ईडी वहां भी एक्टिव हो जाएगी।
ठीक है ठीक है, ये हम लोग टॉपिक से अलग जा रहे हैं, हम लोग टॉपिक से अलग जा रहे हैं।
मैं यही बोलना।
इंदुकांत जी हमारे साथ जुड़ चुके वरिष्ठ पत्रकार हैं, सर आपका स्वागत है। मैं आप लोगों के पास आऊंगा, जेवा जी के पास आऊंगा ना जी आपके पास भी आऊंगा। इंदुकांत जी, जिस प्रकार से देखा जाए झारखंड में देखा जा रहा है कि जो प्रेम जेल के अंदर देखा जा रहा है, चालीस मिनट तक मुलाकात होना छवि जी की, प्रकाश जी के, और जिस उसके बाद ये देखा जा रहा है तीन बार जब नोटिस दिया गया तब साहब जा रहे हैं उनको जवाब देने के लिए ई डी के लिए। ये किसके संरक्षण में, किसके कहने पर, किसने मुलाकात कराई? वीडियोस नहीं दिए गए, सी सी टी वी फुटेज जो दिए गए वो ठीक नहीं थे। जब पी एम एल ए कोर्ट्स में जाते हैं उसके बाद वीडियो दिए जाते हैं, उससे पहले जो वीडियो दिए गए वो गलत वीडियो दिए गए। ये क्या दर्शाता है? इंदुकांत जी।
जी नमस्कार सुनील जी।
जी सर नमस्कार।
आ, जी अनंत जी को और जीवा जी को भी मेरा नमस्कार। देखिए, ये बहुत अफसोसजनक है कि जो सरकारें सत्ता में हों वो अदालत की मदद न करें और अदालत को फटकार लगा के सचिव को बुलाकर अधिकारियों को सामने पेश होने के बाद कहने के बाद चीजें और जो तथ्य हैं और प्रमाण सामने रखे जाएं। ऐसे में कभी भी न्याय की कल्पना नहीं की जा सकती। सुनील जी, आपको याद दिलाना चाहूंगा कि इसी रांची में जो आपने अभी हामिद अख्तर जी की बात की, जो जेल अधीक्षक हैं, जब जो लोग शामिल हैं भ्रष्टाचार में उनका सीधे मुख्यमंत्री कार्यालय और बड़े अधिकारियों से कनेक्शन मिल रहा है। आपको पता है कि राज्य की राजधानी का जो उपायुक्त होता है या एस एस पी होता है वो डायरेक्टली कनेक्टेड होता है, सीधे निगरानी में होता है मुख्यमंत्री कार्यालय के। बिना मुख्यमंत्री के चाहत के वहां पे कोई एस एस पी राजधानी में या डी सी नहीं हो सकता, और यहाँ तो ज्यादा ही जाना जाता है झारखंड में इन बात के लिए चीजों को। ऐसा डी सी इतने बड़े बड़े भ्रष्टाचार करता रहा, सेना की जमीनों का आ, सौदा करता करवाता रहा, और उसके बारे में आज तक ऑफिशियली सरकार के आ, कोई भी दल ने ये नहीं कहा है कि इस भ्रष्टाचार की गंभीर जांच करके उसे कठोरतम दंड दिया जाए। और गिरफ्तारी किसने की? सेंट्रल एजेंसी ने। ये गिरफ्तारी या जांच राज्य की एजेंसियां भी कर सकती थी। तो अब जब ये चीजें खुलने की डर है तो निश्चित तौर पर जो राज्य सरकार के अधिकारी हैं, टॉप से लेके बॉटम तक, ये पूरी कोशिश करते हैं कि उससे जुड़ी हुई चीजों को जहां तक रोका जा सके जिससे मामला आगे न बढ़े, नहीं तो आंच उन तक भी पहुंचने की आशंका है। मैं सिर्फ इसका रेफरेंस देना चाहूंगा जेबा जी के लिए कि जब मेन रोड का के दंगे हुए, हाईकोर्ट ने स्वतः संज्ञान लेकर के सारी चीजें मंगवाई, तो वहां के सी सी टी वी फुटेज की स्थिति भी यही थी। राज्य सरकार ने मेन रोड जैसी जगह, जेबा जी आपको याद होगा कि सी सी टी वी फुटेज नहीं देते थे, देते थे तो कम दिए, धुंधले वाले दिए, ऐसे नहीं दिए जिसमें साफ दिखाई दे, जबकि वही सी सी टी वी फुटेज और फोटोग्राफ तमाम लोकल मीडिया में दिखाए जा चुके थे और छप चुके थे।
और जब गवर्नर ने डायरेक्शन दिया, एस एस पी ने, पुलिस ने चस्पा किया बोर्ड पे इश्तेहार, जैसा और राज्य में होता रहा है, तो उसे एक घंटे में सत्ताधारी दल जे एम एम के दबाव पे उतार दिया गया, जिसका आज तक सरकार ने जवाब नहीं दिया जवाब। जहां पे सामने सामने गोलियां चली चलती हैं, जहां वीडियो आता है पुलिसकर्मियों का रोते हुए कि हमारी जान जा सकती है, एस एस पी महोदय बचा लीजिए, वहां पे आज तक कोई भी एग्जाम्पलरी एक्शन न होना बताता है कि सरकार में ऊपर से नीचे सब कुछ काला ही काला दाल में है, कुछ काला नहीं, पूरी दाल ही काली है। और जैसा जेबा जी कह रही थी कि देखिए हमारी हमारा किसी भी भ्रष्टाचारी से कोई सद्भावना या कोई लगाव नहीं होता है। मैं उनको सिर्फ एक उदाहरण देकर अपनी बात खत्म करूंगा कि तमिलनाडु में अभी वहां के गवर्नर ने वहां के एक मंत्री जो भ्रष्टाचार के आरोप में गिरफ्तार हैं, सेंथिल बालाजी, उनको बर्खास्त कर दिया। उन्होंने पहले कहा मुख्यमंत्री से कि इनको मंत्रिमंडल से हटाइए, मुख्यमंत्री की कोई नियत नहीं थी, उनको बचाने के लिए हॉस्पिटल में एडमिट किया गया, वहां से आज तक उनको डिस्चार्ज नहीं किया जा रहा है। उनके पक्ष में कांग्रेस से लेकर और तमाम विपक्षी दलों ने बयान दिया है, लेकिन उनको मंत्रिमंडल से हटाए जाने के पक्ष में, उनके भ्रष्टाचार के बारे में किसी भी विपक्षी दल ने एक बात अभी तक नहीं बोली। जी।
जवाब दीजिए जेबा जी, आप सुना आपने, क्या जिम्मेदारी राज्य सरकार की नहीं बनती थी उस जेलर पर, उस अधीक्षक पर जिसने मुलाकात कराई? ई डी को क्यों इंटरप्ट करना पड़ा?
जी, अगर ऐसा है तो बिल्कुल गलत है और इसकी जांच होनी चाहिए और जो भी गुनाहगार है
मैडम यही तो सवाल आपसे है,
सामने। मैंने कब बोला, मैंने कब बोला कि मैं गुनहगारों के साथ खड़ी हूँ?
यही सवाल तो मैडम आपसे है जेबा जी, यही सवाल तो आपसे है कि राज्य सरकार की क्या जिम्मेदारी नहीं बनती थी, उस पर जांच होनी चाहिए।
मैंने कब बोला, कब बोला? बिल्कुल निष्पक्ष तरीके से जांच होनी चाहिए।
फिर क्यों नहीं हुई मैडम जांच उस पर, क्यों नहीं हुई जांच उस पर?
अगर अगर गुनहगार अगर गुनहगार है तो गुनहगारों को सजा मिलनी चाहिए।
आप सवाल उठा रही हैं और पार्टी इस पर आप सवाल उठा रही हैं कि जांच निष्पक्ष होनी चाहिए, आपकी राज्य सरकार जांच नहीं करा रही मैडम, पार्टियां अंदर हो रही, चालीस मिनट तक मुलाकात हुई है।
लेकिन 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 गुनहगार लेकिन लेकिन अगर जो बेगुनाह है,
कौन बेगुनाह है, कौन बेगुनाह, ये आप आप डिसाइड करेंगी ना, ये न्यायपालिका डिसाइड करेगी कौन गुनहगार है कौन गुन।
अगर कोई कोई भी कोई भी कोई भी बेगुनाहों पर सजा नहीं होनी चाहिए। मैं ये बोलना चाहती हूँ, पहले बात कंप्लीट हो जाने दीजिए।
मेरा सवाल आपसे ये है, मेरा सवाल आपसे, राज्य सरकार की क्या जिम्मेदारी बनती है? तीन बार नोटिस ई डी ने दिया तब वो जा रहे हैं साहब, राज्य सरकार की कोई जिम्मेदारी नहीं, जेल के अंदर ही होता है।
बिल्कुल, आप आज झारखंड में जे एम एम और कांग्रेस की सरकार है तो जिम्मेदारी याद दिला रहे हैं, लेकिन पी एम नरेंद्र मोदी का मणिपुर के लिए क्या जिम्मेदारी है, एक बार पूछ लीजिए।
अरे मैडम, मणिपुर से हम बात बात आप क्यों टॉपिक को डाइवर्ट कर रही हैं मैडम?
नहीं किया जाएगा, क्यों बात नहीं किया जाएगा?
मैं बात कर रहा हूं यहां पर, मैं बात कर रहा हूं छवि रंजन की, प्रेम प्रकाश की, आप बात कर रही है मणिपुर की, हम उस पर डिबेट बाद में कर लेंगे ना छवि।
वहां पर मणिपुर में, एक मिनट, मणिपुर मणिपुर एक मिनट, मणिपुर में कांग्रेस की सरकार होती तब जवाबदेही होती, भाजपा की सरकार है इसलिए जवाबदेही नहीं है।
मैं जवाब मैं सवाल आपसे ये कर रहा हूं कि राज्य सरकार की जिम्मेदारी नहीं थी क्या, जो जेल में ये सब पार्टियां हो रही थी, अंदर मुलाकातें हो रही थी, वीडियोस नहीं दिए जा रहे थे, जांच पहले उनको करानी चाहिए थी, ई डी बाद में आई।
मैं यही बोलना चाहती हूँ। बिल्कुल बिल्कुल, जो भी जो भी जो भी गुनहगार है सजा मिलनी चाहिए, जांच चाहिए,
सजा मिलनी चाहिए तो जांच भी करानी चाहिए, बिना जांच के सजा कैसे मिलेगी?
जांच भी होनी चाहिए, जांच भी होनी चाहिए, जांच भी होनी चाहिए।
आप बातों को घुमा रही हैं,
लेकिन नेशनल मीडिया जितनी एक्टिव होती है, जिस राज्य में विपक्ष की सरकार है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार नहीं है,
हर चीज को आप डिसाइड कर रही हैं। अभी आपने सुना, अभी आपने सुना इंदुकांत जी ने क्या कहा कि पुलिस वाले रोते रहे, इंसाफ मांगते रहे, किसी ने नहीं सुना।
वैसे ही कभी किसी दिन सुनिए, किसी दिन मैं चाहूंगी कि आप मणिपुर पर भी डिबेट करें और मैं बैठूं। मुझे उम्मीद है कि मुझे उम्मीद है मुझे मुझे उम्मीद है मुझे उम्मीद है कि कल आप मणिपुर पर सवाल करेंगे, डिबेट करेंगे और मैं मणिपुर पर बैठ के बात करूंगी।
मैडम मुझे जो करना है मैं खुद करूंगा, मैं तो टॉपिक कर रहा हूं झारखंड पे, आप झारखंड पे डिबेट कीजिए ना मैडम। मैडम हमारे यहाँ मणिपुर पे डिबेट होती है, रात को प्राइम टाइम में डिबेट होती है, खूब खबर चलाते हैं हम।
नहीं, दिन में कल की
आप आप झारखंड आप झारखंड से
मैं आपसे क्या पूछ रहा हूं, आप मणिपुर पे बात ले जा रही हैं। सवाल मेरा सिर्फ एक आपसे है, साधारण सवाल है, अगर जेल के अंदर ऐसा हुआ तो राज्य सरकार की जिम्मेदारी जांच की नहीं बनती थी क्या?
मणिपुर पर सवाल किया जाए।
राज्य सरकार ने जांच क्यों नहीं करवाई?
मैं ये पूछती हूँ कि मणिपुर में जो इतने लोग घरों से विस्थापित हुए उन्हें कब घर में भेजा जाएगा और कब वहां पे दंगा
सुनील जी, आपके प्रश्नों का जवाब इनके पास नहीं है, क्योंकि
आनंद जी,
रुकेगा और कब बोला जाएगा आप लोगों के द्वारा, कब आवाज आई जाएगी?
अरे उसकी चिंता जेवा जी, आप आप मणिपुर की चिंता मत कीजिए। मणिपुर की चिंता करने के लिए माननीय प्रधानमंत्री कैबिनेट है यहाँ पे।
आप भी झारखंड, मैं तो ये भी बोल सकती हूँ कि आप झारखंड की चिंता ना कीजिए, अगर मैं बोलूं तो कैसा लगेगा? बिल्कुल मणिपुर देश से बाहर नहीं है, जैसे झारखंड ऐसे ही झारखंड भी देश का हिस्सा है और मणिपुर भी देश का हिस्सा है और बहुत गंभीर स्थिति में मणिपुर का।
कैसे चिंता नहीं करें आप? हम जिस झारखंड से आते हैं निश्चित तौर पे है, लेकिन आप अभी हम मुद्दे पे बात करें।
उस पर डिबेट आप लोग क्यों नहीं, मणिपुर की चिंता आप लोगों को क्यों नहीं है?
आप जेवा जी, आप डिबेट को डाइवर्ट कर रही हैं, देखिए आपके पास सुनील जी के प्रश्नों का जवाब नहीं, आपके पास सुनील जी के प्रश्नों का जवाब नहीं है।
क्योंकि वहां पर अपनी सरकार इसलिए नहीं। आप, मैं भी यही बोलना चाहती हूँ कि देश को, देश की जनता को आप लोग बाइकआउट करते हैं, भाजपा की सरकार नहीं है।
झारखंड की सवा तीन साढ़े तीन करोड़ जनता का जवाब आपके पास नहीं है। आपके पास झारखंड की जनता का जवाब आपके पास नहीं है, इसीलिए आप डाइवर्ट कर रही हैं डिबेट को। डिबेट पे आइए, मुद्दे पे आइए, मुद्दे पे आइए, ठीक है।
तो आपका जवाब बोल दिया कि हम भ्रष्टाचारियों के साथ नहीं है।
अरे अरे मैडम, पूरे देश को भ्रष्टाचार किसने बनाया, किसने सिखाया?
अगर कोई भ्रष्टाचारी है लगे, लेकिन आप भी तो बोलिए ना कि मणिपुर आपका भी जो करते हैं आप
ये कांग्रेस पार्टी ने सिखाया। भ्रष्टाचार की जननी इस देश में अगर कोई है तो उस पार्टी का नाम है कांग्रेस पार्टी। भ्रष्टाचार की जननी अगर कोई पार्टी है तो उस देश में, इस देश में किसका नाम है? कांग्रेस पार्टी, जिसने देश को भ्रष्टाचार की परिभाषा सिखाई है।
भाजपा, भारतीय जनता पार्टी, सरकार की जननी जो है वो भारतीय जनता पार्टी है।
इसीलिए आप इतना ज्ञान मत दीजिए, देश की जनता जानती है, देश की जनता जानती है।
मणिपुर को बेड़ा जो चाहिए भारतीय जनता पार्टी है।
आप आप झारखंड में है, झारखंड के मुद्दों पे बात कर लीजिए।
मणिपुर में सात हजार लोग विस्थापित है, घर छोड़ दिए, घर से देखा आप लोग डिबेट पर यहाँ तक है।
इस तरीके से प्रदेश की छवि को खराब करने का काम छवि रंजन ने किया है और किसके कहने पे किया है, उसका संरक्षक कौन है?
आपको बीकानेर झारखंड की और मणिपुर की चिंता नहीं है।
और उसी तरीके से तरीके से जेल के अंदर अमित और प्रेम का जो प्रेम चल रहा है ना, ये भी राज्य की जनता जान रही है।
यहाँ पर आपकी डिबेट से बाहर है। डिबेट सिर्फ आप लोग उसी पर करेंगे जहां पर आपकी सरकार नहीं है। ये बहुत दुखद है, दुखद विषय है। और channel को दिखाना चाहिए मणिपुर के मुद्दे को
दुखद विषय तो ये है मैडम कि पूरे राज्य में भ्रष्टाचार व्याप्त है। दुखद इस बात दुख इस बात का है कि पूरा राज्य
अंकुश लगे, अंकुश लगे
जी ठीक है, ठीक है
भ्रष्टाचार।
भ्रष्टाचार पर अंकुश लगे, अंकुश लगे भ्रष्टाचारियों पर।
छवि, ठीक है जेवा जी और अनंत जी, ठीक है, ठीक है, ईडी जांच करेगी और लेकिन जिम्मेदारी राज्य सरकार की बननी चाहिए इस पर जांच करने की, क्योंकि जिस प्रकार से जेल के अंदर हुआ बेहद दुखद है। और मुलाकात चालीस मिनट की। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए तमाम मेहमान का, अनंत जी आपका, जेवा जी आपका और डॉक्टर इंदुकांत जी आपका। लेकिन सवाल यही झारखंड के मन में होगा कि अगर जेल के अंदर ऐसा हो रहा है तो जिम्मेदारी किसकी है, किसने मुलाकात करवाई और जिसने मुलाकात करवाई उसके पर कार्रवाई क्यों नहीं? तीन बार नोटिस देने के बाद जेल अधीक्षक और जेलर जाते हैं। अब देखना होगा ईडी जांच कर रही है क्या कुछ निकल कर आता है। लेकिन सवाल इस बात का ही निकल कर आता है कि जेल के अंदर अगर इस प्रकार का मुलाकात करवाना, ट्रीटमेंट मिलना, ये कहीं ना कहीं बहुत बड़ी लापरवाही नजर आती है। और फिलहाल इस खास प्रोग्राम में इतना ही। बाकी खबरों के लिए आप बने रहिए IndiaVoice के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।